तो चलिए आज हम बहुत ही टेस्टी टमाटर की चटनी बनाते हैं। ये चटनी खा के पेट तो भर जाएगा, मन नहीं भरेगा। इसके लिए हमने चार पके हुए टमाटर को लिया है। टमाटर का हम हार्ड वाला ऊपर वाला पोर्शन काट लेंगे और इसे हम दो भागों में काटेंगे। साथ में मैंने पाँच छः कलियाँ लहसुन की, एक लाल मिर्च को तोड़ के लिया है। कढ़ाई में हम दो चम्मच तेल डालेंगे। मैंने सरसों तेल डाला है, आप जो तेल खाते हैं वही तेल डालें। अब इसमें हम टमाटर को डाल लेंगे। साथ में हम लहसुन और लाल मिर्च को भी डाल लेते हैं। अब हम इसे ढक देते हैं और तीन मिनट एक साइड से पका लेंगे। तीन मिनट के बाद इसे हम पलट लेंगे और दूसरे साइड से भी हम इसे ढक के तीन मिनट और पका लेंगे। यदि आज की वीडियो आप लोग को पसंद आए तो हमारे चैनल Ramrati ki rasoi को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तीन मिनट से मैंने दूसरे साइड से भी पका लिया है। अब इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और फिर इसे हम उलटते पुलटते हुए ढक ढक के पका लेंगे। तो चलिए हम टमाटर को चेक कर लेते हैं। टमाटर हमारी सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए गैस से उतार लेंगे। ये ठंडी हो चुकी है। अब इसके ऊपर वाले छिलकों को हम निकाल लेंगे और इसे हम चम्मच या हाथों की मदद से अच्छे से मैश कर लेंगे। हमने इसे अच्छे से मैश कर लिया है। इसमें डालने के लिए मैंने एक प्याज, तीन हरी मिर्च और थोड़ी सी धनिया पत्ती को लिया है। सभी को हम इसमें डाल लेते हैं। नमक हमने पहले ही डाला है। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो चलिए इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। हमारी चटनी देखने में ही इतनी अच्छी है तो खाने में कितनी अच्छी लगेगी। तो इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।